क्या होगा मैं अपने भावनाओं को रोख पाऊंगी कि नहीं रोख पाऊंगी आप इतना भावुक हो जाती है मतलब बहुत गहरा अरिस्टा है भाई बहन का कुछ ऐसा नहीं एक्चुली देखे मैं सिर्फ मनीश के लिए नहीं मैं हर उस वैक्ति के लिए भावुक हो जाती ह को बहुत कुछ ताना भी मिलता था, बहुत कुछ सुनने को मिलता था, median net का मुँका मिला आप से तो बहुत सारा सवाल आपसे होगा, सबसे पहला सवाल यह होगा कि एक अध्यक्ष होने के नाते अभी तो आप महिला विकास मंच का मतलब करोडों लाखों बेहनों के साथ थे लेकिन आज भाई के साथ भी दिख रही हैं लगातार आप दिखती हैं आज किस तरह से अपने भाई के साथ आप होंगे और क्या कुछ करने वाली है प्राइचार के खिलाफ एक आवाज तो महिला विकास मंच ने अभी 17 या 18 बच्चों को जूटे रेप के से मामले से जेल से बाहर निकालने का भी काम किया है तो हम तो पुरुषों के लिए भी काम करते हैं जब मुद्दे की बात है तो प्रतारित महिला हो या पुरुष हम हम दोनों को मदद करते हैं हमें एक ऐसे संगठन है रही बात मनीश कश्यप की तो उनसे हमारा परसनल रिष्टा है वो मेरे भाई है और मैं उनके दिल में वो एक जगह बनाई हूँ वो मेरे दिल में जगह बनाई है तो ये दिल का रिष्टा है इसको तो कोई तोड़ नही सकता बिलकुल आप सुनने में आया कि आप राखी बांदने के लिए भी आप बियूर जेल गई थी लेकिन आप बांध नहीं पाई थी वो प्रोटोकॉल था रक्षाबंधन के दिन अगर ऐसा होता तो फिर एक नया मामला उभर के सामने आता लेकिन जेलर साहब भी बोले फिर एक चिठी राखी मिठाई जो थी मेरा जो फर्ज था तो ठीक है भाई सरहत पे जब लड़ाई लड़ते रहता है तो उनकी बेहने भेशती है ना राखी तो भाई बांध देते वही समझ के हम बेउर जेल को सरहत समझ लिये थे जाके भाई को राखी पहुंचा के चले आया ईक वहन होने के नाते, भाई 109 मेहने जेल में रहे, उन 9 मेहनों में क्या क्या कुछ, मतलब आपको उनके चलते कठनाईों का सामना करना पड़ा चुकर बहुत कुछ, मतलब ताना भी मिलता था, बहुत कुछ सुनने को मिलता था कठिनाईयों का सामना एका की और फिर बहुत सारे केसे सैसे आएं जहां वो प्रखर रूप से हमें लेकिन उनके नहीं रहने पर एक चीज़ जो सामना करना पड़ा वो जातिवाद का जो कि फील आ गया कि नहीं वो उनके आसपास के कुछ लोग थे जिन्होंने ये भावना प कैसे कर सकते हैं तो बस यही सब तकलीफ है चोटी मोटी सीने में है दर्द तो है अब इंसान ही है हम भगवान तो है नहीं दर्द तो हमारे सीने में भी हो सकता है ना आप लोग महिला का विकास खुले के बात करती हैं अभी तक हर एक राज्यों में लगबग लगबग आप के लिए अभी तक देखिए आप अगर छे तारीक को पटना आ सकते हैं तो आप आईए हमारा साल में एन्वलमेट होता है आपको कई ऐसी महिलाएं माइक पे दाढ़ते हुए मिल जाएंगी छे तारीक को जो सुसाइड करने जा रही थी अभी जो मेरी दिल्ली की अध्यक्ष ह जिन्होंने चार मेहने के अंदर लगता है 22 या 23 केस सॉल्व किये जो सुसाइडियल थी जो अगर महिला विकासमंच की सदस्य न बनती तो वो मौत के घाट उतरती उनका इतना डिप्रेशन था तो उस डिप्रेशन से निकालके उसको एक नई दुनिया हमने दिखाई तो आ महिला को देते हैं जो महिला दर्द से गुजरी होगी न वो उस दर्द को बहुत अच्छे से समझ सकती है और जिसको एकदम से लॉली पॉप की तरह महिला विकासमंच का पद मिल गया तो उसके लिए तो फिर लगता रहे भाई बनी वनाई रोटी में घी लगाने तो ऐसी म महिला आ रही हैं कुछ महिला नहीं भी पहुच पा रही है जम्मू कश्मीर से 20 आरही है दिली से 25 महिला आ रही है ऐसे कर करके बहुत सारी महिला आएंगे अगर आज हमारे पास हाथ में पैसे होते हैं, हम कहाँ फेल होते हैं, हम अगर अपनी ताकत से सौ लोगों को पूरे साल में मदद कर सकते हैं, तो अगर हमारे पास कुछ प्रसाश्टिक ताकत रहें, तो हो सकता है, हम हजारों को कर सकते हैं, तो जो आप नहीं कर सकते हैं, वो हम कर सकते हैं, हम मान्य मुख्य मंत्री जी से क्या गुहार लगाते हैं, आपके यहां, जो जारखंट की अगर बात कर लें, सुदेश महतो जी और प्लस बन्ना गुपता जी, इन तमाम लोगों ने ज ध्यार्क्र्टंट में महिलला विकास मझ को बहुत मदेद किया है कुछ भी होता है तो जहार्कर्ट सरकार ऑपसी। में आपका महिला उपका यह काम कर रहा है तो आप महिला विकास मझ को दे धिजे हम तो अल्रेडी कर रहे हैं, हम फिर हमें गाड़ी की फैसलिटी मिल जाएगी, तो आज अगर किसी पीडिता से हम बोलते हैं, बाबू गाड़ी का वेवस्था कर दो, मैडम लोगो भेज देते हैं, तो वो भी नहीं न बोलना पड़ेगा, मतलब ये तय है कि इस मंच के माध्यम से आप लोग राजनिती का, मतलब राजनिती नहीं, लेकिन सरकार को से जरूर इतना गुहार लगाना चाहते हैं, कोई ऐसा रास्ता बताईए, हमें कोई शौक करने का, हमें शौक करने का, और सरकार आपकी, समाज आपका, बिहार आपका, हम आपके, तो आप हमसे ही काम कराओ न.. आप अगे देख रहे हो कि महिला इतनी महनत कर रही, इतनी महिलाओं को रोजगार दे रहे हैं ये दे रहे हैं अगर 25 मशीन खान सर हमें दे सकते हैं तो सरकार हमको 100 मशीन नहीं दे सकते हैं इतना थोड़ी बिहार सरकार कंगाल बैठा हुआ है तो ये सब तकलीफ है अचा मनीश का से को क्या बनते देखना चाहिए चुकि आप एक बहन भी है और महिला विकास मंच की अध्यक्षा भी है तो आपके और से क्या मतलब जहन में क्या चलता है क्योंकि किस तरह से उनको सेवा करना चाहिए देखिए उनको बिलकुल जिस पाथ पे वो चल रहे थे ब में दिखता था तो समासिवाब की भावना जो उनकी थी वो रहेगी भी वो तो बदल नहीं सकती और इतिहास रचने वाली चीज उनके अंदर दिख रही है वो आग दिखती है वो जलबलाहट दिखती है वो तेज दिखता है उस बच्चे के चेहरे पे तो डेफिनेटली ये एकदम तैयारी रहेगी बिलकुल बहुत स्वागत होगा तो लग रहा है कि पहले मैं उसको देखते मेरा खुद का रियक्शन क्या होगा मैं अपनी भावनाओं को रोक पाऊंगी की नहीं रोक पाऊंगी आप इतना भावुक हो जाती है मतलब बहुत गहरा अरिस्ता है अच्छे दिल का मालिक हो और उसको वो अधीकार न मिले तो मुझे तकलीफ होती है मुझे पता नहीं बहुत भावनाओं में रहती हैं लेकिन मेरा खतबी नहीं होता है भावना में अच्छा कभी आसा पल जब साथ हो आपके भाई मनिश कस्याप और उसमें इस तरह का अग अभी तक तो जब भी साथ रहें तो हम लोग मस्ती में ही रहे थें, लेकिन आसू तो उसके जेल में जाने के बाद में निकल रहा है, उसके बहले थोड़ी निकला था कभी, कभी नहीं, मतलब अब तो आने का खुशी होना चाहिए, तो फिर ये आसू क्यों, खुशी के आसू ये जो fan and follower Facebook पे है न, वो कभी-कभी आपको इतना उतेजित कर देते हैं कि उस आक्रोश में, अरे हम कर देते हैं, उमर का भी तकाज़ा है, तो जोश भी है यह हुआ का, तो उसको थोड़ा वो संभाल के रखें, कच्छुए की चाल चलें, थोड़ा अपने में सयमता और श जरूर दे, किस तरह से वो किस फिल्ड में काम करना चाहिए, अपने प्रतक्रिया जरूर दे, जोहार, नमस्कार, जैहन